Welcome all your students, daily police constable की vacancy का detail notification आ गया है, तो आज मैं आपको इसके बारे में एक एक information बताने वाला हूँ, end तक देखेगा बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा, important dates क्या है, post क्या है, age, qualification क्या है, NCC certificate का क्या benefit है, fees कितनी है, exam pattern क्या रहेगा, syllabus क्या रहेगा, negative marking कितनी रहेगी, physical standard क क्या है, और physical test में क्या क्या रहेगा, selection process क्या है, अगर आपको online course घर बैठेस की preparation करनी है, तो कौन सा online course आपके लिए best रहेगा, और previous papers आपको कैसे मिलेंगे, आईए, start करते हैं, सबसे पहले हम important dates की बात कर लें, तो इसकी exam के form की जो online application है, वो आज 1 अगस्ते से start हो गई है, एक अगस्ते से इसका form अब भर सकते हैं, SSC की website पर, आपको मैं अभी आगे बताऊंगा, और इसकी last date है 7 September, 7 September इसकी last date है, बाकी फिर अलग-अलग है, अगर आओ offline payment करते हैं, तो 14 September last है, और सबसे important इसका जो exam है, वो 27 November से 14 December तक चलेगा, मतलब बहुत अच्छा समय है आपक अच्छी preparation आप कर सकते हैं, ओके, next time मैं आपको बता दू, सबसे पहले number of post, यह as it is notification से मैंने इसको capture किया है, तो थोड़ा सा आपको दिखने में छोटा लग सकता है, बाकी मैं आपको बोल कर समझा दूगा, total यहाँ पे police में, constable में, महिला और, पुरुष और महिलाओं में सारी vacancies बटी हुई है, total अगर मैंस की, पुरुषों की बात करें, तो 3433, जिसमें इसके अलाबा, backlog और भूतपूर सेनिक हैं, और अलग-अलग categories को मिला कर 226 हो रहे है, महिलाओं के लिए 1944 है, पुरुषों में एक और category है, तो हम main अगर देखें कि total vacancies कितनी है, तो वो है 5846 बाकि आप category wise अलग-अलग देख सकते हैं, तो बहुत अच्छा number आपको मिला है, 5846-5846, काफी अच्छी vacancies हैं, अच्छा मोका है, preparation का, अच्छा मोका है, selection लेने का, और आपको इसका पूरा notification और ये सारा PDF हमारे winners के टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप टेलिग्राम जाएगा, winners institute search कीजिएगा, वहाँ पे इसका notification का PDF डल चुका है, और ये PDF भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी, और online courses और जो हमारे YouTube के वीडियो होते हैं, सभी की information आपको वहाँ पर मिल जाएगी, next छोटा सा मैं आपको बता दूँ, हम लोग अपना online course स्टार्ट कर रहे हैं 10 अगस्त से, और इसकी fees केबल 1450 रुपे हैं, और इसमें आपको live classes, test series, notes, सब कुछ मिलेगा, बाकी और information में आपको end मैं बता दूँगा, next अब हम बात कर लेते हैं, age के बारे में, देखिए, इसकी जो age है, minimum है 18 और maximum है 25, 25, 25 साल और ये 1 July 2020 के according है, यहाँ पर आप ध्यान 2 July 1995 के पहले का आपका date of birth नहीं होना चाहिए, और 1 July 2002 के बात का नहीं होना चाहिए, लेकिन category wise यहाँ पर relaxation है, अनुसुची जन जाती के लिए 5 years का, अन्य पिछडा वर्ग 3 years के लिए, जो विशेश योगेता प्राप्त खिलाडी हैं, उनके लिए 5 years का है, उसमें एक और categories ह जिसमें 10 years का भी है, इसके अलावा अगर आप दिल्ली पुलिस के बिभागी अभ्यरती अनारक्षी थे हैं, तो 40 साल बिभागी अभ्यरती हैं, अन्य पिछडा वर्ग के 43, और भी भुतपुरु सैनिकों के लिए, और जो अल्रेडी दिल्ली पुलिस में कर्मचारी हैं, उ आपको पता ही होगा कि इसके लिए केवल 10 प्लस 2, मतलब 12 आपका होना चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से कोई भी परसेंटेज हो, उसकी कोई लिमिट नहीं है, आगे मैं आपको बताऊंगा कि इसके लिए कब तक, जो बच्चे जिनका भी 12 का रिजल्ट नहीं आया है, या जो जो है, ड्राइविंग लाइसेंस इसके लिए कंपल सरी है, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट जो अभी मैंने आपसे कहा था कि 7 सितंबर 2020 तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, अगर आपका रिजल्ट पेंडिंग है, और अगर 7 सितंबर 2020 तक आपका रिजल्ट आ जाता है 12 का तो आप इसका form भर सकते हैं, otherwise फिर आपका form reject कर दिया जाएगा, next, देखे, जिन candidates के पास NCC certificate है, अगर आपके पास C category का प्रमान पत्र है, तो आपको bonus अंक मिलेंगे 5%, B category के लिए 3% और A category के लिए 2%, okay, next, देखे, सारा जो आपको online form fill करना है, सारी जो process है, वो ssc.nic.in की link पर जाना है, यहीं पर आपको form fill करना है, और सारी information, admit card, यह भी सब आपको यहीं से मिलेंगे, इसके बाद जो physical test और आगे की जो process होती है, वो देली police की website पर होगा, जो मैं आगे आपको बताऊंगा, next, आपको मैं बता देता हूँ, जल्दी से इसकी fees, तो इसकी fees है, मात्र 100 र लगेगी, मतलब OBC और आपका सामान्य वर्ग, दो प्रकार की categories के लिए, cable यहाँ पर 100 रुपए, बाकी सभी के लिए free of cost है, और सारे payment mode यहाँ पर है, next आप हम सबसे important बात करते हैं, exam का pattern, तो देखिए, total 100 questions आना है, 100 marks रहेंगे, और आपके पास समय रहेगा 90 minute, 90 minute का, तो इसमें जो subjects आएंगे, पहला तो होगा सामान्य बुद्धि मत्ता, जिसको हम कहते हैं, जी के, मैं आपको भी detail में syllabus बताऊँगा, क्या-क्या topics आपको इनके अंदर पढ़ना है, और सम समाई की मतलब current affairs, तो इसके 50 questions आएंगे, सबसे important हैंगे, और total marks इसके रहेंगे 50, तरक reasoning, 25 questions, maths, इसके 15 questions, और computer का fundamentals रहेगा, इसके 10 questions, तो ऐसे 100 questions, 100 marks, और time आपके पास रहेगा 90 minutes, मतलब 1.5 घंटा, ओके, negative marking यहाँ पर रहेगी, negative marking रहेगी, 0.25 जिसको हम 1.4 बोलते हैं, मतलब अगर 4 आपके questions रॉंग है, तो एक correct answer जो है, वो भी हट जाएगा, मतलब एक number आप English दोनों language में रहेगा, fine, देखें, अब syllabus की बात कर लेते हैं, जल्दी से, तो जैसा मैंने कहा था, सामान ने ग्यान और current affairs, तो इसमें basically GS पूरा आजाएगा, आपका GK पूरा आजाएगा, मतलब क्या होगा इसका, आप यहाँ पर देखेंगे, so, खेल, इतिहास, संस्कृत भूगोल, मतलब geography हो गया आपका, आर्थिक परिद्रश्य, सामान निराज बेवस्ता, मतलब polity, संभिधान इसमें पूरा आजाएगा, so, basically, history, geography, polity, है ना, और जो current affairs, यह सब में जितना भी content होता है, यह सामान ने ग्यान के अंतरगत आएगा, second तर्क शक्ती, तो आप अगर SAC के किसी भी exam की preparation कर रहे हो, railway के exam की preparation कर रहे हो, तो जो reasoning वहाँ पर है, वही आपको यहाँ पर पढ़ना है, और यह सब हम अपने online course में पूरा topic wise आपको पढ़ाने वाले हैं, okay, so, बहुत सारे topics हैं, जिनको आप यहाँ read कर सकते हैं, है ना, वरगी करण होता है, coding recording होता है, है, श्रंकला होता है, और भी कई सारी चीज़े इसमें होती हैं, देन हम बात करते हैं, maths की, तो maths इसमें बहुत ज्यादा tough नहीं आता है, ठीके, काफी, अच्छा इसका maths होता है, तो basic जो मुलभूत, अंक गनिती, संक्रियाएं होती हैं, जोड़ना, घटाना, गुणा अनुपाद, समानुपाद, औसद, ब्याज, लावानी, छूट, शेत्रमीती, समय दूरी, अनुपाद, समय कार्य, नल्टंकी और ये जितने भी topic होते हैं, ये सारे, तो basically जितना भी arithmetic portion है, वो complete आपको यहाँ पर पढ़ना होगा, ओके, इसके बाद आपको मैं जल्दी से ब बनाना, मतलब basically excel, word, excel, typing, basic चीज़ें आपको आनी चाहिए, बहुत deep आप से नहीं पूछा जाएगा, जो common है, आज के जमाने में जिन चीजों की जरुरत है, day to day life में, वो चीज़ें आप से इसमें पूछी जाएंगी, इंटरनेट से, web browser से related questions, STTP क्या होता है, FTP क्या होता ह है, search engines क्या होता है, video conferencing, e-banking, और बहुत easy syllabus होता है computer का, आप आराम से अच्छे से कर सकते हैं, इसमें डरने की जरुरत नहीं है, अब बात करते है, physical standards की, फिर physical test की भी हम बात करेंगे, सो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे, शारिरिक शमता परिक्षा, तो 6 मिनिट में आपको 1600 मीटर कवर करना है, 14 फिट लंबी कूद, 3 फिट 9 इंच की उजी कूद, 30 से 40 वर्ष के हैं, तो 7 मिनिट 13 फिट, 3 फिट 6 इंच, 40 से उपर हैं, तो 8 मिनिट में कवर करना है, 12 फिट की long jump है, और 3 फिट 3 इंच की high jump है, और यह compulsory है, सभी को इसको qualify करना पड़ेगा, आपका सबसे पहले online test होगा, online आप test देंगे, उसके marks पर ही merit list बनेगी, लेकिन जो physical test होता है, यह केबल qualifying होता है, और इसमें कोई reservation या ऐसा कुछ नहीं होता है, सभी को qualify करना ही होगा, और यहीं यहाँ पर इस पस्ट लिखा हुआ है, 3 chances आपको मिलेंगे, जि यह भी जो बात में कर रहो है, यहाँ पर standard की, यह भी पूरुश अभ्यरतियों के लिए है, तो उनकी height होनी चाहिए noon thumb, minimum 170 cm, 170 cm होनी चाहिए, अगर हम बात करें पहाडी छेत्रों वाले जो हमारे भाई होते हैं, मनीपूर, त्रिपूरा, मिजोरम, मिगाला, यासम, हिमाच जम्मू कश्मीर, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा relaxation मिल जाता है, इस shoot का दावा करने वाले आप इसको पढ़ेंगे, अगर अनुसूची जाती जन जाती हैं, तो 5 cm आपको extra यहाँ पर relaxation मिलता है, यह जो मैंने पहाडी छेत्र प्लस जिन राज्यों का कहा था, यहाँ भी 5 cm का relaxation है, दिली पुलिस के अगर दिवंगत कर्मचारी हैं, या सेवा निवरत कर्मचारी हैं, उनके पुत्र हैं, तो उनके लिए भी 5 cm का आपको relaxation है, so height में आपको relaxation मिल जाएगा, बाकी जो physical test हैं, उसमें relaxation नहीं मिलना है, देन बात करते हैं सीना, chest, तो 81 cm आपका होना चाह ये, 81 से 85 के बीच में, इसके अलावा फिर आप बाकी चीज़ें आपड़ सकते हैं, अगेन अनुस्ति जाती जन जाती, 5 cm का आपको मिल जाएगा, दिली पुलिस के सेवा निवरत या दिवंगत कर्मचारी हैं के लिए 5 cm कराएगा, अब महिला आप व्यरतियों की बात कर ल रहेगी, 30 से 40 के लिए 9 मिनिट, 9 फिट, 2 फिट, 9 इंच और 40 साल के उपर की अगर महिला हैं, तो 10 मिनिट, 8 फिट और 2 फिट, 6 इंच उन्हें कवर करना होगा, इसके बाद अगर उनके फिजिकल स्टेंडर्स की बात करें, तो हाइट मिनिमम होनी चाहिए 157 cm, इसी प्रका पहाडी छेत्र या इन राज्यों के अगर केंडिडेट्स हैं, तो उनके लिए 2 cm का यहापे रिलेक्सेशन हैं, साथ ही अनुसुची जाती जन जाती वाले केंडिडेट्स के लिए भी 2 cm का यहापे रिलेक्सेशन आपको मिलेगा, ओके, सारी चीज़ आइधिक अभी तक क् पाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट के बाद आपका डॉक्यमेंट मेडिकल टेस्ट होगा, वो भी आपको क्लियर करना जरूरी है, तो यहाँ वो सारी चीज़े लिखी हुई हैं कि आपको जो है आखों की द्रस्टी चश्मे की बिना 6x12 होना चाहिए, रंग द्रस्टी हिंता की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सुधार के लिए चस्श्मा उसके लिए नहीं लगा होना चाहिए, सरजरी नहीं होनी चाहिए, तो आइ Springs related आपको प्रॉलम्ज नहीं होनी चाहिए, इसके अलाबाब टेटु के यह सारे रूल्स लिखे हुए हैं, इन process होगी उसके बाद सीधी आपको joining मिलेगी okay so online ही सारा procedure इसका रहेगा computer आधरित जो आपका paper रहेगा English और Hindi दो language में आपको papers मिलेंगे minimum cutoff की भी policy है जो अनारक्षी थे minimum है यह देखे दो प्रकार के cutoff होते हैं minimum होता है minimum minimum मतलब इतने marks तो आपको लाना ही है अगर आपने इससे कम marks लाए तो आप disqualify कर दिये जाओगे लेकिन जो final merit list बनेगी वो कितने candidates उसमें बैठते हैं और कितने लोग exam देते हैं कितनी post है उसके बेस पे final merit बाद में अलग से decide होगी ठीक है so यह minimum qualify marks है आपको total 100 में से इतने marks तो लाना ही है ओके इसके अलाबा जितने vacancy है उसका 12 गुना लोगों को select किया जाएगा physical test के लिए और जैसे ही आपका return test हो जाता है उसके आगे की सारी process जो है आपको dailypolis.nic.in वाली website पर आगे आपको admit cards और आगे की जितनी ऐसा आपको और कुछ बताने लायक नहीं है सारी चीजे में mainman आपको समझा चुका हूँ बाकि आप आराम से और पढ़िएगा क्योंकि बहुत बड़ा notification है जिसको मैंने short में बताया है अब last में मैं आपको बता देता हूँ कि winners institute से जुड़कर आप कैसे इसकी एक best preparation कर सकते हैं तो इसके लिए हमारा batch 10 अगस्त से launch हो रहा है 10 अगस्त से daily 3-4 घंटे की classes होंगी शुरुआद हम 3 घंटे की classes से करेंगे और उसको फिर 4 घंटे की करेंगे maths मैं खुद पढ़ाऊंगा आपको reasoning के हमारी expert faculties हैं इसके अलाबा GS की भी पूरी हमारी team है और आपका जो computer है तो आपके सारे subjects with exam pattern हम cover यहाँ पे कराएंगे और आपको 10 अगस्त के पहले YouTube पर इसकी demo classes मिल जाएंगे तो आप faculties के वीडियोस देख सकते हैं मेरे तो बहुत सारे वीडियोस डले हुए हैं आप में से कही लोग उने देखे भी होंगे तो आप देख सकते हैं कि मेरा math का पढ़ाने का तरीका किस तरीके का है और एकदम basic से advanced level तक हम पढ़ाते हैं सबसे खास बत इस course की यह हैं कि आपको इसमें live classes मिलेंगी अगर आप live classes नहीं देख पाते हो तो recorded classes रहेंगी जिसको आप कभी भी देख सकते हो test series आपको मिलेगी, notes आपको मिलेगे, practice sheets मिलेगी with video solution और इसके अलावा बहुत सारी सुविदाएं आपको winners की app में मिलेगी और previous papers भी अगर आपको download करना है तो previous papers भी आप download करेंगे winners institute app से तो winners institute app आप install कर लिए वहाँ पर आपको यह course भी मिल जाएगा और वहाँ से आप previous papers भी download कर सकते हैं और इस course की fees केवल और केवल 1450 है जो limited time के लिए है अगर आप interested है, serious candidate है, आप इसको join कर सकते हैं और हम साथ ही साथ इसकी validity आपको minimum 6 months देंगे तो जितने भी आपको material मिलेगा, videos मिलेंगे, सब आपके पास 6 महीने तक रहेंगे और आप इन्हे offline भी download कर सकते हैं कई बच्चों के साथ network का issue होता है, तो हम सारे videos live होने के बाद वो recorded में convert होते हैं, आप recorded कितनी भी बार देख सकते हो और अगर आपके area में network का issue है, तो आप offline download कर सकते हो और आप जब चाहो तब उन्हें कितनी भी बार देख सकते हो तो इसे कई सारे features हैं, आप एक बार app को open कीजेगा देखिए, courses आपको बहुत सारे मिलेंगे, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि आप कोई और course मत join कीजे, जहां आपको अच्छे से समझ में आता है वहाँ आप join करें, आप एक बार हमारे demo classes भी जरूर देखें YouTube पर, शायद आपको बहुत अच्छा लगे, और आपका join करने का मन जरूर करेगा क्योंकि हमारी जो team है, बहुत expert है, काफी experience लोग है और सबसे खास बात कि ये तीनों चीजें आपको एक साथ कोई नहीं देगा कहीं पर आपको या तो सिफ classes मिलेंगी, या test series मिलेंगी, या notes मिलेंगे हम तीनों चीजें आपको दे रहे हैं, live classes भी दे रहे हैं, test series भी आपको इसकी दे रहे हैं जिसमें full length test आपको मिलेंगे, तो कोई अलग से test series खरीदने की ज़ुरत नहीं है चीजें इस vacancy से जुड़ी हुई अच्छे से समझ में आ गई होंगी, अगर अभी भी आपका कोई doubt है, कोई confusion है, तो आप comment कीजिए, next video हम लेकर आएंगे, जिसमें आपको इससे जुड़ी हुई सारी बाते बताएंगे, okay, thank you, all the best